हलो फ्रेंड्स रेया फेशन में आपका स्वागत है फ्रेंड्स यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और गंटी के बटन को जरूर जबाए ताकि हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके है और साथ ही आप मेरे फेश्बूक पेज को भी जरूर फोलो करें तो आज मैं आपको पर्दा बनाना बताऊंगी तो पर्दे के लिए फ्रेंड्स यह देखें यह है पर्दे के लिए पट्टी और यह हमने आठ कड़ी वाली पट्टी लिए और इसमें 9 की भी आती है और 10 की भी आप 8 की लिजिए या फिर आप 10 की लिजिए तो यह देखें इसमें 8 फोल है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ और यह 8 और इसके लिए हमने देखें 8 कड़ी लिए और 8 इसके वासर लिए है और यह देखें और यह हमारा पर्दे का फेबरिक है वाइट कलर का और इस को लिए हम CUTTING करेंगे स्कें केके हमने एक max garden लिया देखें अगर आपके पास sulfuring iron नहीं चैव मां प्राइन की से शैतना अधर लिजिन को से कड़ें हैं ऑन भाता नहीं ए तब आप कर सकते हैं से क्या क्यांका मेंस हाइट coconut आप उस नतालन करों मशीन में भी वास कर सकbon हैं बहुत सारे करटन की क्या के पट्टी इस तरह से लगी हुए होती है कुछ लोग इस पर्दे को इस तरह से सिलते हैं देखें यहां से ऐसे फोल्ड करके और इस तरह से पट्टी को रख देते हैं यह पट्टी लगाने के दो तरीके होते हैं तो यह देखे इस तरह के से सीधी लगा दी इन्होंने इसको फोल्ड करके थोड़ा और इसको सीधा इस तरह के से लगा दिया जिससे क्या होता है कि यह देखे इस तरह के से यह पट्टी निकल जाती है यह देखे यह रे से निकलने लग जाते बहुत जल्दी और यह खराब ह आप पतेन नहीं कि आयों हो जाता यह देखे तो जो तरीका मैं आपको बता हूं कि वो उसमें ये समझ्या नहीं रहे गाँगे वो क्या कि ये पट्टी जो होती व अंदर फोल्ड ंजाएगी इसतरीके से देखे ऐसे हम उसको अंदर की तरफ फोल्ड करके लगाएंगे इस तरह से तो अब मैं आपको लगा करके बताती हूँ तो इसके अंदर आप ये देखे ये पट्टी को आपको इस तरीके से रखनी ये देख ऐसे और एक फोल्ड आप इसे लगा दीजिए अगर आपको ज्यादा सिलय आती है तो आप सीध ज्यादा फिनिसिंग आएगी ऐसे यहाँ पर आप सिलय लगा दीजिए मैं आपको लगा करके बता देती हूँ ये देखें ऐसे थोड़ी से मैंने आदा इंच करीब मैंने ये पट्टी कटिंग कर दिये ताकि ये बहुत ज्यादा कड़क नी हो जाए हम इसको फोल्ड करें इसलिए आप नहीं भी काटेंगे तब भी कोई दिकत नहीं एक सिलय हमने यहाँ अपर लगा दी अब हम इसको इस तरह से फोल्ड कर देंगे ऐसे और फोल्ड करके आप या तो इसको कच्छा कर ले या फिर आप पिन लगा ले अगर आप कुछ नहीं लगाना चाहे तब भी कर सकते हो लगे न अगर आप इस पर पिन या कच्छा कर लेंगे तो एकदम से यह बराबर फिनिसिंग आएगी इसमें जोल नहीं आएगा अब हम यहां पर किनारी पर सिले लगा देंगे और एक सिले आप यहां उपर भी लगा सकते हैं ताकि अच्छे से पट्टी बीच में जम जाएगी यह पट्टी यहां पर फिक्स हो जाएगी नीचे और उपर हमने सिले लगा दिये अब हम यह साइड की जो किनारे होती है यह देखे इसको भी हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे ऐसे अगर आप नहीं करना चाहो तब भी यह किनार रख सकते हो लेकिन अगर आप फोल्ड करोगे तो ज्यादा अच्छी लुकिंग किनारी की साइड में हमने इसको फोल्ड कर दिया है इधर भी और इधर भी इससे क्या परदे के लुकिंग ज्यादा अच्छी आती है अब हम यहां पर या तो आप इसको हाथ से महसूस करके चोक से मार्किंग कर ले या फिर आप इसको सीधा इस तरह से ऐसे डबल फोल्ड करके और इससे महसूस करते हैं इस तरह से इसको फोल्ड कर ले और कैंची से काट ले ध्यान से काटे आप थोड़ा कम ही काटे आप ज् को जला देंगे यह देखे इस तरह से हमने बोल कर लिया अब हम सोल्डरिंग आइरन की मदद से हम इसे हाथ से महसूस करते हुए इस कपड़े को गोल कर लेंगे इस तरह से यह देखे हमने जला लिया इसको जलने से क्या होता है एक तो इसके अंदर जो धागे निकलते वह भी नहीं निकलेंगे अब इसमें से क्योंकि अच्छी से यह किनार बन गई अब हमें इसमें कड़ी लगानी होई यह देखे यह पर्दे का उल्टा साइड है और यह सीधा अधिन से लेने जाते हैं और वसके फसानिय वा भार ने तो आप को अगर अच्छा मिल जाए तो आप आप अच्छा लेलीज़े और इसको लगाने का तरीका में बता तो यह देखेंगे जिसमें यह गुरू दिखाई दे रहे हैं इसे किनारी वह अंदर की साइड रहने ची और जो फ्लेट पोर्शन हो यह उबरा हुआ जो है वह उपर रहना ची और जिसमें इस तरह डीप है वह अंदर इधर रहना ची नीचे कपड़े की तरह तो इस तरह से आप इसको लगाएं इस तरह से फिट कर दे यह देखे यह देखे सीधी साइड एकदम यह फिक्स हो गया और इसमें बहुत जो आपके परदे में कपड़े के रह से निकलते वह भी निकलेंगे जलाने से इसी तरह से हम सबीगों कर लेंगे कटिंग करके हाथ से आप महसूस कर लें और इसको या फिर आप सीधा इस तरह से भी कर सकते हैं, यह देखें आपको बताते हैं, इस तरह से आप चोक से महसूस करके निसान लगाते जाएं, इस तरह से, इस तरह से भी आप कटिंग कर सकते हैं, सीधा ऐसे, इस तरह से यह देखें, थोड़ा कमी ही कटें आप नहीं तो हो सकता ह वो ज्यादा बड़ा होल हो जाएगा यह देखिए इस तरीके से भी आप कटिंग कर सकते हैं जो आपको तरीका अच्छा लगे है उस तरीके से आप कटिंग कर लें कर देखिए एक दम फिक्स हो गई इसमें अच्छे से अब आप इसमें वासर लगा दे यह देखिए यह वासर भी आप लगा सकते हो और यह जैसे कि मैंने आपको बताये इसको लगाने का तरीका कि यह अंदर जो दीफनेज हो इधर रहने ची अंदर की तरफ और जो फ्लेट पॉर्सन है ऐसे उबरा हुआ वह उपर रहना चीए ऐसे मैंने आपको दो कड़ी लगा कर बता दिये इसी तरह से आपको सभी कड़ी को लगाना है यह देखिए हमने सभी कड़ी इसमें लगा दिये यह देखिए और यह सीधा है और यह देखिए यह उल्टा है यह देखिए यह तरहिका वहत ही अच्छा है और वहत ही इसमें एक्क्यूरेसी से लगी और वहत ही फिनिसिंग से लगी अब कोई एक्स्ट्रा धागे भी निकलेंगे क्योंकि हमने सोल्डरी आईरें से जलाने से देखे उसके धागे भी निकलेंगे वह जलके एकदम किनारी बन गई और जो पट्टी थी वह हमने अंदर छुपा दिये जैसा कि मैंने पहले बताया आपको एक पर्दा वह बताती हूं आपको यह देखे यह पुराना वाशिंग मशीन में दो होगे तो यह बहुत ज़्यादा खराब हो जाएगी और इसमें इतनी दिक्कत नहीं आएगी और अब इसका सीधा में आपको बताती हूं यह उट्टी तरफ है दोनों कई यह देखे यह सीधी साइड से बस इसमें यह की फरक है कि इसमें हमने यह प बहारी है दिखते हुए तो अब हम इस परदे की पट्टी नीचे के पट्टी फोल्ड कर लेते हैं अब हम इसमें पट्टी फोल्ड करने से पहले आप ध्यान रखें आप मार्किंग लगा दें अफे लंबाई की और उसमें आदा इंच अंदर रखें और इस तरह से और लगता है. यह देखे हमने पर्दा बना लगा दिया है. और अगर आप इसमें कोई डिजाइन बनाना चाहते हो तो बहुत आप बना सकते हो, मैं आपको बताती हूं. यह देखे प्लेन पर दार्क पर परदे पर लाइट कलर की फ्रिल बना तो दगुआ ह cereal कट specifically देखे इस तरह जे कटी है और लेस लगा शेसा इसा नहीं करना चाना आणा थे वहला कपड़ा भी आप ऊपड़ लगा सकते हो और आठ कटीका बनाकरकि बटा आपको और यह देखे इसके लिए इसके लिए अलग से 10 कड़ी वाली पट्टी आती है और एक 8 कड़ी वाली आती है और ये 9 कड़ी वाली भी आती है लेकिन आप या तो 8 का लें या फिर 10 का लें लेस लगा के इस तरह से ये नया लुक दे सकते हैं फ्रेंड्स फ्रेंड्स आप मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें शेयर करें थैंक्स